अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि कई लोगों का जो इकामा है वो renuwal नहीं होता है। ऐसे में हम आपको बता दें कि अगर आपका फाइल जब्त हो जाता है, सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से आपको ब्लॉक किया जाता है, तो वहां पर आपका इकामा जो है renuwal किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, इसको लेकर सऊदी के जवाज़ात की तरफ से क्या अपडेट है आगे हम आपको बताएंगे कि अगर आप अभी अपने देश में हो और गाड़ी आपकी जो है सऊदी अरबिया में है, आपकी गाड़ी बेची जा सकती है या नहीं बेची जा सकती। इसके साथ हम आपको इस वीडियो में एक और जानकारी देने वाला हूं। मतलब ये है कि अगर आप सऊदी अरब में नए नए जाते हो और वहां पर आपका नहीं जमता है तो सऊदी अरब से अपने देश आने के लिए क्या रूल्स हैं, क्योंकि इसको लेकर एक शख्स ने कमेंट भी किया है कमेंट बॉक्स के माध्यम से। अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर कमेंट करें। दोस्तों सबसे पहले पहली जानकारी के बारे में बात कर लेते हैं। तो सऊदी के लाइसेंसिंग ट्विटर अकाउंट के माध्यम से एक व्यक्ति ने ट्वीट किया कि हम एक कर्मचारी हैं और हमारा जो इकामा है वो शेष एंडोमेंट सर्विसेज में लग चुका है, क्या हमारा इकामा अब renuwal किया जाएगा? तो ऐसे में लाइसेंसिंग विभाग की तरफ से कहा गया कि आपके ऊपर कोई भी उल्लंघन नहीं होना चाहिए, चालान आपका पूरा तरह से भुगतान होना चाहिए। ये सारा अगर कंप्लीट होता है तो ऐसे में आपका इकामा renuwal किया जाएगा। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर आपका पहले से ब्लॉक है या आपकी फाइल जब्त है या और कोई प्रॉब्लम है तो वहां पर जो है एक आदेश जारी करवाना होता है गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि काफ़ी लोगों के मुकदमा जाहिर होते हैं और भी इस तरह के कार्य होते हैं। तो ऐसे में होता क्या है कि एक आदेश लेकर फिर आप जो है अपना अबसार अकाउंट के माध्यम से इकामा renuwal कर सकते हो। दोस्तों अगर मुकदमा चालू रहता है तो वहां पर ऐसा भी अदालत की तरफ से आदेश आ सकता है कि जब तक कि आपका केस फाइनल ना हो, बहाल ना हो, तब तक कोई भी आपका इकामा renuwal ना किया जाए, ना ही कोई नए आदेश जारी किए जाए। तो ऐसा हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का जो इकामा है वो renuwal कर दिया जाता है, लेकिन कुछ वहां पर जो है एक तरह से जो ब्लॉक है वो हटाना जरूरी होता है। दोस्तों अगली अपडेट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी लोग इस तरह से फंस जाते हैं। मतलब अगर आप अपने देश चले जाते हो और वहां पर किसी भी वजह से सऊदी अरब में आप एंट्री नहीं कर पाते हो और सऊदी अरब में आपकी गाड़ी होती है, कोई सामान ऐसा होता है जो आपके नाम होता है, तो ऐसे में आपके लिए क्या रूल्स हैं? तो सऊदी के मुरूर के अनुसार कहा गया है कि अगर आपकी गाड़ी सऊदी अरबिया में है तो ऐसे में आपका जो वैध ड्राइविंग लाइसेंस है वो होना जरूरी है और लाइसेंस वाला ड्राइवर भी होना चाहिए, क्योंकि एक वैध आवधिक निरीक्षण के साथ कार के जो स्वामित्व मतलब मालिक हैं उनका हस्ताक्षर होना चाहिए, यह जरूरी होता है। और आगे कहा गया है कि जो भी आपका एक तरह से भुगतान है, जो जुर्माना है वो पूरा होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और जब आप गाड़ी खरीदें तो वहाँ पर नए मालिक को, मतलब नए मालिक को ये चाहिए कि उसका पूरा भुगतान करे और उसके बाद में जो पुराना मालिक हो नए मालिक को भुगतान कर दे जो भी जुर्माना का है। उसके बाद आप ये सारा कार्य कर सकते हो, इस तरह से बताया गया है। दोस्तों आगे एक कमेंट आया है अनिल मखवाना का, इन्होंने 11 घंटे पहले कमेंट किया है, कहा है सऊदी में कंपनी में आने के बाद अगर वहां पर नहीं जमता है, वापस जाना चाहते हैं तो क्या रूल्स है। ये आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है अगर आप सऊदी अरब में अभी नए नए आना चाहते हो, क्योंकि काफ़ी लोग आकर फंस जाते हैं लेकिन दोबारा उनको अपने देश जाने के बारे में नहीं पता होता है। सबसे पहले इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको सबसे पहले करना क्या है अगर वहां पर नहीं जमता है तो। दोस्तों मान लो कि आप जो है पूरा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद में सऊदी अरब पहुंच चुके हो। अब वहां पर होता क्या है कि आपको घर ले जाया जाता है, अगर कंपनी के हो तो वहां पर कंपनी में ले जाया जाता है। अब वहां पर आपको एनालाइज करना है एक दिन, दो दिन, तीन दिन, क्योंकि ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं होता है। ज़्यादा से ज़्यादा मान लीजिए कि एक हफ्ता, उसके अंदर ही आपका मेडिकल कराया जाएगा, तो उसके बीच में ही आप एनालाइज कर लें कि हमें यहाँ पर अच्छा लगेगा नहीं लगेगा, काम कैसा है, ये पूरा कंप्लीट आपका जो एजेंट है उसके बारे में बताएं कि हमें ये दिक्कत है, ऐसा ऐसा है, हम काम करेंगे नहीं करेंगे, पूरी डिटेल उससे बताएं। अगर नहीं जमता है तो सबसे पहली जानकारी है और पहली जानकारी आपको होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे में पहले प्रोसेस में चूक जाते हो तो आपको और भी कई दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मतलब ये है कि अगर आप पहले ही बोल देते हो मेडिकल होने से पहले, आपका इकामा बनने से पहले कि हम जो है यहाँ पर नहीं काम करेंगे, हम इस काम के लिए नहीं आए हैं, हमें अच्छा नहीं लग रहा है, जो भी है आप पहले ही ये क्लियर अपने कपिल से बोलें। अगर आपका कपिल आपको बात करना नहीं मालूम है तो आप वहाँ पर क्या करें, किसी भी हिंदी आदमी को वहाँ पर होगा या दूसरे आदमी तीसरे आदमी को बोलें, अपने कपिल को बोलें अना कलाम हिंदी ऐसा बोल सकते हो, या बोलें कि हिंदी हिंदी ए बी कलाम ऐसा बोल सकते हो। तो ऐसा बोलें या कुछ भी बोलें कि हमको बात करना है, दूसरा आदमी आएगा, आपको बोलना है, वो ट्रांसलेट करके आपके कपिल को बताएगा कि ये ये बोल रहा है। अब उसके बाद में वहाँ पर डिसीजन लिया जाएगा, आपको तुरंत वहाँ पर काम नहीं करना है कि अटते अटते अगर काम करने लगोगे तो आपको वहाँ पर भी ये ऐसा किया जाएगा कि आपको जाए नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आप काम क्यों कर रहे हो, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आप काम क्यों कर रहे हो, क्योंकि वहाँ पर जैसे ही पहुँचोगे तो घर में अगर पहुँचोगे तो वहाँ पर क्या होता है कि उसी दिन से आपकी सैलरी स्टार्ट की जाती है। अगर कंपनी में हो तो वहाँ पर क्या होता है कि आप जिस दिन से काम स्टार्ट करेंगे या मान लीजिए पहुँचे हो उसी दिन से स्टार्ट हो सकता है। ये डिपेंड होता है कि आपकी कंपनी किस तरह से है, क्योंकि मंथली वहाँ पर भी सैलरी मिलती है और अगर आप छुट्टी करते हो कुछ इस तरह से तो वहाँ पर जो आपका पैसा काट लिया जाता है। लेकिन ये बात भी ज़रूरी है कि सऊदी अरब में अगर कंपनी में जाते हो तो वहाँ पर आपका पैसा कुछ जगहों पर नहीं काटा जाता है। जैसे कि दो तीन चार दिन आपको रखा जाएगा कुछ अलग जगहों में, वहाँ पर आपका पैसा नहीं काटा जाएगा, इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको ये डिसाइड करना है कि हमको अभी काम करना है या नहीं करना है। अगर तब भी डिसाइड नहीं होता है, बाई चांस उसमें चूक जाते हो तो क्या करें, क्योंकि पहले अगर डिसाइड कर लेते हो तो सारी दिक्कतों से आप पहले ही छुटकारा पा जाओगे। उसमें होता क्या है कि अगर आपने डिसाइड कर लिया कि हम जो है अभी काम नहीं करेंगे, मान लो आपने आठ दिन या दस दिन या पंद्रह दिन के अंदर अपने कपिल से और अपना जो भी वीज़ा निकालने वाला है उससे बोल दिया कि हम यहाँ पर काम नहीं करेंगे, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि आपके मेडिकल से पहले, आपके इकामा बनने से पहले बोलना है। अगर बोल दिया तो वहाँ पर अगर आप काम नहीं करते हो, खाते पीते नहीं हो, ये सारा कुछ देखा जाएगा क्या क्या है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, मतलब वो भी एक तरह से आपके ऊपर एनालाइज करेंगे, देखेंगे। अगर यहाँ पर पूरी तरह से वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं तो आपको बीच में आपके देश भेज दिया जाएगा। लेकिन ये आपको बात ध्यान रखना है कि जितना भी पैसा आपने लगाया है, ना ही आपका जो पिज़्ज़ा देने वाला है वो जिम्मेदार होगा, ना ही आपका कपिल जिम्मेदार होगा। यह आप खुद ध्यान करेंगे और खुद एक तरह से जो भी पैसा लगा है उसका एक तरह से भरपाई करेंगे, चाहे आप कर्जा लेकर आए हो या किसी भी तरीके से। तो ये भी आपको बात ध्यान रखना है, कोई भी आपको पैसा नहीं देने वाला है क्योंकि सारा पैसा खर्च हो चुका है। ऐसी बातों का भी आपको ख्याल रखना है। अब यहाँ पर बात आती है कि हमारा जो इकामा है वो बन चुका है, मेडिकल हो चुका है, सारा कार्य हो चुका है, हमको एक महीने, दो महीने, तीन महीने हो चुके हैं, लेकिन अब हम सऊदी अरब से अपने देश जाना चाहते हैं, हमें नहीं जमता है, अब क्या कर। दोस्तों ऐसी कंडीशन में होता क्या है कि यहाँ पर भी दो रूल्स हैं, मतलब या तो आपको जो है एक तरह से लड़ाई करके अपने कंपनी में जाना होता है, आप कंपनी से बोल सकते हो कि हम जो है अभी काम नहीं करेंगे, हमें अच्छा नहीं लगता है, या इमरजेंसी में कुछ होता है तो आप जो है कंपनी को बताएं, फिर आप जो है अपना सफ़र करेंगे। इसके अलावा हो सकता है कि आपकी कंपनी मांग करे कि हमें जो है इतना रियाल आप दीजिए, इतना दीजिए, तो ही हम आपको जो है सफ़र भेजेंगे, आप आएंगे तो हम आपको रिटर्न पैसा देंगे, तो ऐसा भी आपकी कंपनी बोल सकती है। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आपसे लड़ाई हो या कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आपको ना भेजे। अगर नहीं भेजता है तो वहाँ पर भी रूल्स हैं, अगर आप घर में काम करते हो तो आपको एम्बेसी में जाना है, अगर आप कंपनी में काम करते हो तो वहाँ पर क्या होता है कि लेबर डिपार्टमेंट है, वहाँ पर आपको जाना है कि हमें जो है इमरजेंसी है, हमें जाना है, ऐसा ऐसा है। ऐसा भी है कि आप जो है साल बिता कर भी जा सकते हो। इसके लिए आप जो है अपना जो भी एम्बेसी है, लेबर डिपार्टमेंट है, वहाँ पर बोल सकते हो कि हमें घर जाना है, क्योंकि एक साल के बाद में एक महीने की छुट्टी भी गवर्नमेंट की तरफ से तय की गई है, इसलिए आप जो है इसके लिए परेशान मत होइए। अगर एक साल पूरा हो जाता है तो आप जो है सफ़र कर सकते हो।
बाकी यहाँ पर अगर कोई दिक्कत होती है एम्बेसी से संपर्क करने में, इसके अलावा लेबर डिपार्टमेंट में जाने में, तो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें या हमें इंस्टाग्राम ट्विटर के माध्यम से फॉलो करें। सबसे पहले आपको करना क्या है कि नीचे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आपको कमेंट करना है कि हमें यह दिक्कत है। उसके बाद नंबर भी आपको साथ लिखना है। अगर हमें दिक्कत देखने को मिलेगी कि यहाँ पर लोग फंसे हैं तो हम आपको जरूर रिप्लाई देंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।